असलाम लेकुम दोस्तों, वेलकम बेक टो माई यूट्यूब चेनल विथ इंग्लिश विथ सारंग हमारी सीरीज वही कंटीनू जोल रही थी, हमने नायंत की किताब से सस्ट के मुतालिख सारी एक्सराइस कंप्रिल कर ली थी, जो के वोकेबलरी पर थी नायंत की किताब तो हमने मुकामल कर ली, अभी हमने स्टार की है मेट्र की क्लास, द बॉक का आफ मेट्र क्लास इंगवर्मेंट मेटर क्लास से हमने तीन या चार लेक्चर पहले भी बना चुके हैं जो के वोकेबलरी पर था, फार्म साफ वर्ब साथ था और एक दो दूसरे थे अगर आप में से किसी ने वो नहीं देखा तो काइनली वो पहले देख ले तो आज का हमारा ये लेक्चर है टेंस पर, प्रेजन टेंस पर ये लेक्चर आज का जो हमारा है वो उसमें हम ब्रीफ ली पढ़ेंगे कि present simple tense, present continuous tense, present perfect tense और present perfect continuous tense हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं कहां कहां पर हम उसको इस्तेमाल कर सकते हैं तो आईए आज की वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले हम आते हैं present simple tense पर अब simple tense आपको याद होगा कि simple को हम दूसरा बोलते हैं indefinite simple को दूसरा क्या बोला जाता है indefinite tense बोला जाता है क्यों बोला जाता है अब ये simple tense हम अमूमन इस्तेमाल करते हैं permanent actions के लिए कौन से कामों के लिए permanent जो मुस्तकिल काम हो जो काम हम रोजाना करते हो या जो काम करने के हम आदी हो जो हमारे रोजाना के काम हो या जो हम रोजाना काम करते हो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं सिंपल टेंसेज अब अगर वो चलते हुए वक्त में काम होगा तो वो प्रेजन्ट होगा अगर गुजरे हुद को जाहर करेगा तो पास्ट होगा अगर आने वाले को करेगा तो future simple बन जाएगा पर आज की वीडियो हमारी है present पर तो आज हम सिर्फ present simple tense पर ही focus करेंगे तो present simple tense हम इस्तेमाल करते हैं किन किन कामों के लिए या किस लिए कहां पर इस्तेमाल करते हैं वहां पर जब हम बात करेंगे routine or habit routine or habit अब जो काम हम करने के आदी हो उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे या जो काम हमारे routine पर हो रोजाना करते हो उसके लिए हम simple tense इस्तेमाल करेंगे जैसे यहां पर पहला example लिखा वाई I take a bath at 7 in the morning अब नहाने का काम जो है वो मेरा रोजाना का है सुबह को साथ बजे में रोजाना नहाता हूँ बात लेता हूँ तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैंगे simple tense दूसरा या तो general truth हो हकीकत हो उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे जैसे the sun rises in the east अब ये sun के उबरने का सूरश के उबरने का काम तो एक हकीकत है fact है truth है तो वहाँ पर भी हम simple tense ही इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर हम ये नहीं कहेंगे the sun is rising in the east यहाँ पर हम बलके ये कहेंगे the sun rises in the east तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे present simple tense जहाँ पर general truth की बात हो या fact की बात हो उसके बाद हम इस्तेमाल करते हैं सिंपल टेंस किसके लिए नियर फ्यूचर के लिए नियर फ्यूचर के लिए जो काम हम आने वाले वक्त में करें पर वो करीब हो तो उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे सिंपल टेंस यहाँ पर example है near future के लिए the tournament starts next week अब जो tournament है वो आने वाले वक्त में आने वाला अवस्वरी आने वाले हफ्ते में शुरू होगा या शुरू होता है तो उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे simple tense near future जो काम जो आने वाले वक्त में हो पर वो करीब हो ज्यादा दूर ना हो जैसे next week लिखा हुआ है ये week चल रहा है और दूसरे week में हमारा tournament शुरू होगा तो near future है ये बात आने वाला है तो उसके लिए हम simple इस्तेमाल करेंगे और उसके इलावा describing something or someone किसी चीज़ को बयान करने के लिए जैसे बोलते है मेरे पास किताब है अब यहाँ पर मैंने बयान किया किताब किसके पास है मेरे पास है तो वहाँ पर हम simple इस्तेमाल करेंगे जहाँ पर हमारा वर्ब आ जाता है हेव और हेज आपको अगर याद होगा तो हम पिछली वीडियो में पढ़के आया थे वर्ब के यूज़ेज कि वर्ब को हम किस किन कामों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं या कहां कहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं यूज़ेज आ वर्ब हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था उसमें हमने पढ़ा था कि एक वर्ब का एक काम ये भी है कि वो position शो करता है किसी भी subject की position को जाहर करता है तो यहाँ पर जो हेज लगा हुआ है ये simple काई है पर यहाँ पर हेज जाहर करता है position को उनकी बिली को नीली आखें है याने नीली आखें किस के पास है उनकी बिली के पास जो वर्ब जाहर करता है चलते हुए वद को या के पास है वो हमारा है तो यह हमारा हो गया describing something or someone describe क्या किया? हमने, Neely आखे बयान की describe किया किस की थी? बिली की तो यह हमंद्थ यहाँ पर इस्तेमाल कर लिया उसके इलावा, Present Continuous पर आते हैं अब, Present Continuous हम कहाँ पर इस्तेमाल करते हैं? Present Simple तो हमारा हो गया, Permanent Actions के लिए है सिंपल जो भी हो हम इस्तेमाल करते हैं permanent actions के लिए जो मुस्तकिल का हो अब continuous की बात करें तो continuous हम इस्तेमाल करते हैं वहां पर जहां पर हमारा temporary action ह Mississippi हो और यह temporary है यह मुस्तकिल है और यह आरजी है यह किसी भी मुग्षूस वक्त किसी بी action and progress वो काम जो मुसलसल जारी रह रहा हो या जारी हो मिसाल लिखावाई I am writing a letter यानि अभी अभी किसी मखसुस वक्त पर मैं वो लिखने का काम जारी रख रहा हूँ I am writing a letter में ख़द लिख रहा हूँ यानि लिखने का काम अभी जारी है अभी मकसुस वक्त पर वो लिखने का काम continue है या जारी है, progress में है temporary actions के लिए इस्तेमाल करते हैं, they are having a good time अब having a good time, यह हम एक अच्छा वक्त गुजार रहे हैं गुजार रहे हैं तो वो उसी वक्त पर गुजार रहे हैं, वो रोजाना नहीं गुजारते तो यह हमारा temporary actions हो गया, near future के लिए भी इस्तेमाल करते हैं जैसे यहां पर हमने near future के लिए simple इस्तेमाल किया था, वैसे ही हम continuous को भी near future के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं यह वो चित्राल आने वाले हफते में जा रहे हैं, चित्राल के लिए आने वाले हफते में हमें छोड़ रहे हैं छोड़ रहे हैं, आने वाले वक्त में होगा, वो काम आने वाले वक्त में होगा, continue होगा तो यह हमारा हो गया near future के लिए अच्छा इसमें हम इस्तेमाल करते हैं यूज अफ एम इस और आर एम इस आर के साथ हम इस्तेमाल करते हैं वर्ब का फॉर्थ फॉर्प जिसको हम बोलते हैं वी फॉर्प इंग फॉर्प जिसको हम बोलते हैं इंग फॉर्प या वी फॉर्प ये दोनों सेम है इनमें कोई भी फार्क नहीं है तो ये aim is are ये हमारे helping verbs हैं या कहले कि ये हमारे auxiliary verbs है present continuous tense को लिखने के लिए उसके बाद हम आते हैं तीसरे नमबर पर जो कहे है present perfect tense present perfect tense पहले तो हम ये जान लेते हैं perfect क्यों को बोल रहा है इनको perfect की माने है मुकमल मुकमल क्यों मुकमल इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये हमें माना देता है किसी बेकाम के मुकमल होने की कि कोई काम किसी मुकमल हो चुका है या मुकमल हुआ है तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं perfect tense present perfect tense की बात करेंगे तो मतलब चलते हुए वक्त में कोई का मुकमल हो चुका है उसके लिए इस्तेमाल करते हैं अब किन किन जागा पर इस्तेमाल करेंगे पहला है एक्शन्स रिसेंटली कंप्लीटेड यानि वो काम जो अभी अभी रिसेंटली यानि हाल ही में अभी अभी मुकमल होगे हो अभी अभी मुकमल होगा मुकमल हो जैसे इस टेंस को हम पास्ट में सुरी अर्दू में भी बोलते हैं कि जमान हाल सुरी माजी बाइद समान माजी बाइद अब बाइद की माने है करीब बाइद की माने क्या हो गई करीब माजी करीब क्यों बोलते हैं क्योंकि ये जो परफेक्ट استعمال کرتے ہیں उन कामों के लिए जो अभी अभी मुकमल होई है जो अभी अभी मुकमल होगा वो अगा उन्तलब वो गुजरे वट के करीब होगा करीब होता है तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं जमान माजी बाइद जिसको हम बोलेंगे प्रेजन पर्फेक्टिंस माजी के करीब होता है इसलिए हम उसको बोलते है रीसेंग ली जाने अभी अभी हाल ही में चोत्ता है हमारा यूज आफ हेज एंड हेव यहाँ पर जिसे हमने इस्तेमाल के रिया है यहाँ पर हमारा हो गया हेज और हेव हेज हम वहाँ पर इस्तेमाल करेंगे जब हमारा सबजेक्ट सिंग्यूलर होगा और हेज वहाँ पर इस्तेमाल करेंगे जब हमारा सबजेक्ट आए होगा और आए के साथ हमारा अगर सबजेक्ट पिलूरल होगा तो आए और पिलूरल के साथ हेज लगाएंगे singular subject के साथ has लगाएंगे मिसाल हमारे लिखे हुए है she has finished her work अब she has finished her work इसकी माने क्या हुई उसने अपना काम अभी मुकमल किया है मुकमल किया है मतलब अभी-भी मुकमल होने काम हो चुका है यानि वो गुजरे वरत के करीब है इसके लिए हम उसको बोलेंगे बाजी बाइट I have written three letters since morning मैं सुबह से चार खत लिख चुका सोरी तीन खत लिख चुका हूँ लिख चुका हूँ यह हमारा हो गया perfect यानि मुकमल होने की माना दे रहा है उसके बाद हम आते हैं perfect continuous पर अब perfect भी है हमारा और continuous भी है यहाँ पर हमने सिर्फ perfect पढ़ाता और यहाँ पर सिर्फ हमने continuous पढ़ाता पर यहाँ पर हम दोनों एक साथ पढ़ेंगे एक साथ कैसे पढ़ेंगे perfect की मिनिंग भी होगी और continuous की continuous की कैसे कोई भी काम गुजरे हैं वक्त में शुरू हुआ हो यह starting point है शुरू हुआ हो वो continue रहा हो और हाल ही में या चलते हुए वक्त में वो खत्म हो गया हो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं perfect continuous यहाँ पर जो हमने perfect में पढ़ा था वहाँ पर हमें continue रहने किसी भी काम के continue रहने की meaning नहीं मिल रही थी और यहाँ पर जो continue रहने की माना नहीं मिल रही थी अब यहाँ पर हमें मुकमल होने की माना भी मिलेगी और continue रहने की माना भी मिलेगी इसलिए हम इसको बोलते हैं perfect continuous कहां कहां पर इस्तेमाल करते हैं in action continuing over a period of time up to the present over a period of time याने गुजरे वक्त में कोई भी काम शुरू हुआ हो वो मुसलसल जारी रहा हो और चलते हैं वो वक्त में वो खत्म हो चुका हो तो इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे perfect continuous strength अब इसके हमारे पास helping अब कौन कौन से है helping अब हमारे has और have के साथ हम bin लगाएंगे अब has और has के साथ हम bin क्यूं लगा रहे है bin हमारा है V3 यानि third farm of the verb have और has के साथ हमने B का third farm लगा लिया जो जाहर करता है perfect को इनके साथ has been के साथ have been के साथ हम web का fourth farm लगाते हैं जिसको हम बोलते हैं V4 अब V4 अगर आपको याद हो के वो हमने continuous में इस्तिमाल किया था अब यहाँ पर third farm लगा और fourth farm लगा जो के perfect और continuous तोनों को जाहर कर रहा है तो यह हमारे हो गए present perfect continuous मिसाल हमारे लिखे हुए है I have been ringing the doorbell for a while but there is no answer यानि मैं दरवाजे के घंटी बजा चुका हूँ पर मुझे कोई भी जवाब नहीं मिला बजा चुका हूँ यानि मैंने दरवाजे के घंटी बजाई वो मुसलसल बजाई और वो हाल ही में खतम हो गई बजाने का काम मुकमल मैंने किया जब मुझे कोई भी जवाब नहीं मिला उसके इलावा है हमारे पास The water has been boiling for 20 minutes अब for 20 minutes याने 20 minutes से 20 minutes से याने कोई काम 20 minutes पहले 20 minutes पहले शुरू हुआ है वो continue रहा है और अभी अभी चलते है वो वक्त में वो क्या हो गया है खतम हो गया है याने शुरू हुआ continue हुआ और खतम हो गया शुरू हुआ continue हुआ continuous और खतम हो गया perfect परफेक्ट continuous तो यह हो गया हमारा present perfect continuous उमीदे आपको यह वीडियो अच्छे से समझ आ गई होगी जो के tenses से मुतलिक थी present tense के मुतलिक थी जिसमें हमने 4 tense complete कर लिये थे simple continuous perfect और perfect continuous तो अभी हम आते हैं इसी से मुतलिक हमें कुछ exercises दी गई है जिसमें से पहली पहली हमारी exercise है लिखावाए use the correct form of the present simple tense अब इसमें सिर्फ हमने present simple ही इस्तेमाल का नेटोफिल following blanks use the words given below you can use one word only once remember that a verb used with the third person always takes s or es in the present अब इसका मतलब क्या है s और es इसका मतलब ये है कि जुमले में अगर हमारा subject singular होगा subject कौन सा होगा singular तो उसके हम verb में es add करेंगे जैसे हमारा verb है यहां पर read अगर हमारा subject singular हुआ तो verb के साथ हम es लगाएंगे जो हो जाएगा reads इसके इसके इलावा अगर हमारा subject plural होगा पिलूरल और आए होगा तो उसके साथ हम कोई भी एस नहीं लगाएंगे तो वो रीड जैसा है वैसा ही रीड रहेगा उसमें एस नहीं आएगी तो यह हो गई हमारा सिंग्यूलर सब्जेक और पिलूरल सब्जेक के मतलब अभी हम आते हैं exercise की तरफ exercise है हमारी पहला जुमला है verb हमें दिये गए है build, remember, play, trace, forget, listen, study, get इन छे में से सिर्फ हमने एक बार ही हर verb को इस्तेमाल करना है birds usually dash their nests in the summer birds usually यहाँ पर हम लगाएंगे build अब यहाँ पर ace build में नहीं लगेगी क्योंकि हमारा जो subject है birds वो pollural है, pollural है यहाँ पर हमने present simple क्यों इस्तेमाल किया, क्योंकि यह उनका हर गर्मियों में करने का काम है, यानि वो उनका काम करने के आधी है, वो हर गर्मियों में, गर्मियों की मौसम में अपने neist बनाते हैं नेस्ट को उर्दू में बताने हैं हाँ घोसला बोलते हैं घोसला बनाते हैं उसके बाद हमारा जुमला है I always dash carefully to parents advice अब यहां पर हम listen लगा सकते हैं लगाएंगे I always I always listen I always listen carefully to parents advice तीसरा जुमला है हमारा अब I के साथ हमने ace नहीं लगाएं क्योंके plural और I के साथ ace नहीं लगती उसके साथ हम ace नहीं लगाते क्योंके I हमारा first person है first person के साथ ace नहीं लगती तीसरा जुमला ही डेश अप लेट एंड डेश क्विकली फार स्कूल यहां पर हम क्या लगाएंगे अब ही हमारा सिंग्यूलर है यहां पर बात हो रहे उटने की तो हमारा उटने का जो वर्ब है वो है गेट अप यह गेट यहां पर हम लगाएंगे he get के साथ अब हम ace लगाएंगे क्योंकि जो he है he singular he is a singular subject तो he के साथ हम क्या करेंगे verb में ace लगाएंगे तो हो जाएगा he get supplied end dash quickly for school अब यहाँ पर क्या लगाएंगे end traces trace माने तयार होना dress double a से तो यहाँ पर हम लगाएंगे es, es लगाएंगे हमारा जुमला एक ही है इसमें verbs दो हैं पर subject हमारा एक है he singular है तो यहाँ पर भी dress के साथ हम es लगाएंगे he gets up late and dresses quickly for school वो सुबह लेट उठता है और जल्दी जल्दी में school के लिए तयार होता है उसके बाद हमारा चोथा जुमला है he dash in the afternoon end dash in the evening अब यहाँ पर है हमारे पास we dash in the afternoon end dash in the evening यहाँ पर क्या लगाएंगे we study we study in the afternoon end play in the evening यहाँ पर लगाएंगे we study हम दुबहर को पढ़ते हैं and we play in the evening और शाम को खेलते हैं अब यहाँ पर study और play के साथ हमने वर्ब क्यों एस क्यों नहीं लगाई क्योंकि हमारा जो subject है we वो पिलूरल है पिलूरल के साथ वर्ब में एस नहीं लगती उसके बाद हमारा पांच्वा जुमला है my friend dash name but dash numbers अब build भी हो गया listen भी हो गया steady भी हो गया play भी हो गया address भी हो गया और gate भी हो गया यहां पर हमारे दो वर्ब बचते हैं जो है remember और forget my friend dash name but dash numbers my friend यहां पर लखेंगे forgets my friend forgets यहां पर एस लगा ही क्योंकि friend यहां पर friend की बात हो रही है मेरी नहीं हो रही friend हमारा singular है तो वर्ब के साथ एस लगेगी my friend forgets name but remember numbers यहां पर हम लगाएंगे remembers b e r यहां पर भी एस जरूर लगेगी क्योंकि subject हमारा वही friend है my friend forgets name but remember numbers तो यह हमारी जो exercise थी वो present simple tense पर थी दूसरी हमारी exercise है जो है use the correct form of the present continuous अब यहां पर हमने verb इस्तेमाल करना है verb का form इस्तेमाल करना है पर किस में continuous में continuous में अगर आपको याद हो कि पीछे हम पढ़के आए थे के continuous के साथ verb का fourth form लगता है याने v4 v4 कहे ले या ing form of the verb कहे ले जो हम verb के basic first form की आखिर में ing लगाते हैं तो वो fourth form बन जाता है अब यहां पर है present continuous to fill the following links use the words given below you can use one word only once remember that in the continuous form ing is added to the verb and am is are added before the verb पहले हम helping अब लगाएंगे उसके बाद हम verb का fourth form इस्तेमाल करेंगे अब यहां लगाएंगे look it is so hard look it is so hard अब यहां पर लगाएंगे look it is raining it is raining verb हमने इस्तेमाल किया rain rain के साथ हमने ing लगा ली it is raining so hard यानि बहुत तेज बारिश हो रही है देखो बहुत तेज बारिश हो रही है we dash English these days we dash English these days अब यहां पर क्या लखेंगे यहां पर हम verb इस्तेमाल कर सकते है learn तो लिखेंगे we we के साथ हम helping up लगाएंगे are we are उसके बाद हम learn के साथ ing लगाएंगे तो हो जाएगा learning we are learning English these days हम आज अज़कल अंग्रेजी सीख रहे हैं the birds dash and the farmers dash their songs अब यहां पर है the birds dash यहां पर क्या लगा सकते हैं birds sing लिखेंगे the birds birds पिलू रहे तो हमारा helping up होगा वो are होगा अब sing के साथ हम ing लगाएंगे तो हो जाएगा the birds are singing the birds are singing in the farmers दोबारा हम यहां पर लगाएंगे are enjoying enjoying परिंदे गाना गा रहे हैं और किसान उनके गानों को मज़ा उनके गानों का मज़ा ले रहे हैं farmers हमारा plural है तो उसके साथ हम आर लगाएंगे और वरब का ing लग जाएगा are enjoying the air songs उसके बाद हमारा है the teacher dash and the students dash अब teacher क्या करता है explain करता है बयान करता है चीज़ों को और शागिर्द क्या करता है उन चीज़ों को note करता है यानि लिखता है तो लिखेंगे the teacher is teacher हमारा singular है तो is लगेगा the teacher is अब लिखेंगे explain के साथ हम लगाएंगे ing the teacher is explaining and the students teacher teacher एक था हमने is लगाया students हमारे plural में है plural subject है तो यहां पर हम लगाएंगे are and the students are writing and the students are writing उसके बाद आखरी है हमारा some children dash in the pond and some dash clay twice अब यहां पर क्या लगाएंगे अब यहां पर हमारे जो verb बच्चे हैं वो सिर्फ हैं make or swim make or swim अब यहां पर लगाएंगे some children children plural है तो हम लगाएंगे are some children are अब लगाएंगे swim swim का fourth thumb हो जाएगा swimming some children are swimming in the pond and some some बच्चों की ही बात हो रही है तो यह भी plural है तो some के बाद साथ भी हम are ही लगाएंगे and some are अब यहां पर लगाएंगे make का fourth form and some are making clay twice तो यह आज की हमरे दो exercise थी जो के present simple change और present continuous change पर थी उसके इलावा भी हमारे पास जो exercise हैं जो के present simple change present continuous और perfect change पर हैं तो यह हम दूसरी next वीडियो में explain इसको कर देंगे kindly अगर आप में से किसी ने मेरा channel subscribe नहीं किया तो इसको पहले subscribe कर ले thank you very much